हमारे पास आ गई है राउंड शेप के अंदर एक और premium AMOLED calling smart watch जो कि अंडर दी बजट मिलने वाली है। ये स्मार्ट वॉच काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बिल्ड के साथ आती है और इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को मैग्नेटिक स्ट्रैप भी प्रोवाइड किया गया है। और ये आती है Fire Boltt की तरफ़ से आने वाली Fire Boltt ECLIPSE. यहाँ पर आप लोग को काफ़ी सारे यूजफुल फीचर्स मिलते हैं, साथ ही साथ इसकी जो डिस्प्ले वो भी काफ़ी ज़बरदस्त प्रोवाइड कर रही है कंपनी। तो चलते हैं बिना देरी किए फटाफट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं क्या कुछ मिलता है बॉक्स के अंदर, एक्चुअल में कैसे दिखती है स्मार्ट वॉच, कैसे वर्क करते हैं सेंसर्स, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे हम। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगा, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो और ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। सबसे पहले इसके बॉक्स की बात करते हैं। यहाँ पर आपको ऊपर ही वॉच की प्रिंटिंग देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा नीचे ब्रांड एम्बेसडर देखने को मिलते हैं मिस्टर धोनी। बाकी कुछ हाईलाइट फीचर्स लिखे हुए यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। 1.43 इंच की AMOLED round dial display provide की गई है। इसके अलावा बैक साइड में भी कुछ हाईलाइट फीचर्स लिखे हुए हैं जिसके बारे में आगे डिटेल में बात करेंगे हम। बाकी इस वॉच के सेटअप एंड एप्लीकेशन की बात करूँ तो यहाँ पर भी अगेन द फिट एप्लीकेशन को ही इंस्टॉल करना पड़ेगा। Fire Boltt की mostly smart watches the fit के साथ ही पेयर की जाती है, तो यहाँ पर भी सेम वही प्रोसेस है, आप लोग खुद भी कर सकते हो। इसके अलावा बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहले मिलता है आप लोगों को पोको पिन चार्जिंग केबल, जिसके थ्रू आप लोग इसी स्मार्ट वॉच को चार्ज कर सकते हो। और यहाँ पर हमेशा की तरह कुछ डॉक्यूमेंटेशन मिल जाते हैं। इसके अलावा ये रही स्मार्ट वॉच जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम देखने में लग रही है। बाकी डिटेल में चलते हैं, आगे बात करेंगे हम। सबसे पहले बात करते हैं स्मार्ट वॉच के लुक एंड डिज़ाइन के बारे में। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी के साथ ये स्मार्ट वॉच आती है। इसके अलावा इसका जो रोज गोल्ड कलर है इसके ओवरऑल लुक को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर देता है। बाकी इसके बैक साइड की बात करें तो यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट का यूज़ किया गया है। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग को 22 mm का मैग्नेटिक मेटल स्ट्रैप भी प्रोवाइड किया गया है और इसकी भी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया प्रोवाइड करती है कंपनी। इसी के साथ साथ साइड में आपको दो बटन देखने को मिल जाएंगे। ऊपर वाले बटन को प्रेस करके आप लोग बैक जा सकते हो, वहीं नीचे आपको शॉर्टकट बटन प्रोवाइड किया गया है जिसको प्रेस करके आप लोग स्पोर्ट्स मोड में चले जाते हो। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग को इनबिल्ट माइक एंड स्पीकर भी देखने को मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप लोग ब्लूटूथ कॉलिंग को यूज कर सकते हो और कॉलिंग टेस्ट मैं आप लोगों को आगे करके दिखाऊंगा। अब बात करते हैं वॉच के डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर आप लोगों को 1.43 इंच की एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर्स प्रोवाइड किया गया है और डिस्प्ले की क्वालिटी यार काफ़ी ज़बरदस्त लगी मुझे यार। इस वॉच को आप लोग आउटडोर इंडोर कहीं पर भी बेझिझक यूज़ कर सकते हो। विजिबिलिटी को लेकर कोई भी इशू फेस करने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर 466 इंटू 466 का पिक्सल रेजोल्यूशन भी प्रोवाइड किया गया, जिसकी वजह से डिस्प्ले क्वालिटी और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाती है। कहीं से भी पिक्सल रेट नहीं होती है। बाकी कलर एक्यूरेसी, कंट्रास्ट वगैरह काफ़ी ज़्यादा बैलेंस देखने को मिल जाएंगे, कहीं से भी फेडेड कलर देखने को नहीं मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर आप लोग कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो और इसकी भी क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त निकल के आई है। जैसा कि आपको फ़ोन में क्वालिटी दिखती है सेम वैसी आपको वॉच में भी देखने को मिल जाएगी।
अब एक नज़र डालते हैं वॉच के यूआई के ऊपर और देखते हैं क्या क्या है इस वॉच के अंदर फीचर्स। अगर आप लोग ऊपर से स्वाइप डाउन करते हो, यहाँ पे सेटिंग के कुछ शॉर्टकट देखने को मिल जाएंगे, जिसको आप लोग यहाँ से एनेबल डिसेबल कर पाओगे। इसी के साथ साथ यहाँ पे सेटिंग का भी ऑप्शन प्रोवाइड किया गया है। सेटिंग के अंदर भी आपको काफ़ी सारे फंक्शंस देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले मिलता है डिस्प्ले, जिसके अंदर मिलेगा ब्राइटनेस, स्लीप टाइमिंग, इसके अलावा watch faces and menu styles. तो आप लोग अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसको भी चेंज कर पाओगे। बाकी इसके अलावा vibration, DND mode, low power mode, phone calls and always on display का फीचर्स भी प्रोवाइड किया गया है, जैसे मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था। इसके अंदर आप लोगों को दो वॉच फेसेस मिल जाएंगे, एक है एनालॉग, दूसरा है डिजिटल, और इसकी भी ब्राइटनेस काफ़ी बढ़िया निकल के आती है। विजिबिलिटी में यहाँ पर भी कोई इशू फेस करने को नहीं मिलेगा। अगर आप लोग नीचे स्वाइप अप करोगे, यहाँ पे नोटिफिकेशन शो हो जाते हैं। राइट से स्वाइप करने पे विजिट के शॉर्टकट देखने को मिल जाएंगे। अगर आप लोग लेफ्ट से स्वाइप करोगे तो यहाँ पर आपको रिसेंट ऐप शो हो जाएंगे। बाकी यहाँ पर टैप करते ही आप लोग मेन मेन्यू में चले जाओगे, जहाँ पे वॉच के सारे फीचर शो हो जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मिलता है आपको एक्टिविटीज़, इसके अलावा sleep mode, heart rate, phone calls, इसके अलावा एक्सरसाइज, जहाँ पर आप लोगों को 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड प्रोवाइड किए गए और जो भी एक्टिविटीज़ आप लोग करोगे उसको जाके बाद में भी चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आप लोग स्पोर्ट्स रिकॉर्ड का भी ऑप्शन प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा मिलेगा S P O two, weather forecast, messages, camera control, music control and setting के बारे में ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बता दिया था। इसी के साथ साथ यहाँ पर आप लोग को वॉइस असिस्टेंट का फीचर्स भी प्रोवाइड किया गया है। बाकी मोर पे क्लिक करने पे आपको और भी काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो टाइमर, अलार्म, और वॉच के अंदर ही आप लोग अलार्म वगैरह सेट कर सकते हो, एप्लीकेशन की जरूरत नहीं पड़ती है। और इसके अलावा मिलता है stop watch, female health care, flash light and find my phone. तो ये थे इसके कुछ फीचर्स। बाकी इसके वाटर रेटिंग की बात करें तो I P sixty seven के साथ ये स्मार्ट वॉच आती है, तो आप लोग नॉर्मली बारिश में स्मार्ट वॉच को पहनकर निकल सकते हो, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। लेकिन हाँ, इसको पहनकर स्विमिंग नहीं कर पाओगे। इसके अलावा बात करें इसके ओवरऑल यूआई परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पर आप लोग खुद भी नोटिस कर सकते हो, कहीं से भी लैग या फिर हैंग जैसा इशू फेस करने को मुझे नहीं मिला है, काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। और अगर बात करें इसके बैटरी बैकअप के बारे में, तो कंपनी यहाँ पे क्लेम करती है सेवन डेज़ का, बट अगर आप लोग इस स्मार्ट वॉच को calling plus AOD watch face का यूज़ करते हो तो यहाँ पर आपको एक से डेढ़ दिन का ही बैटरी लाइफ देखने को मिलने वाला है। अगर आप लोग नॉर्मली यूज़ करते हो तो यहाँ पे आपको आराम से चार से पाँच दिन का बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं फटाफट एक्यूरेसी भी टेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं ये स्मार्ट वॉच यहाँ पर कितनी अच्छी तरीके से वर्क करती है। सबसे पहले मैंने इस स्मार्ट वॉच को पहन के अपना हार्ट रेट टेस्ट किया है और अभी भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर रीडिंग देखने को मिलती है और एट द एंड भी यहाँ पे आपको ज़्यादा फर्क देखने को नहीं मिलता है, सिर्फ और सिर्फ एक से दो रीडिंग का ही फर्क निकल के आया है। एस पी ओ टू के अंदर भी ये स्मार्ट वॉच काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क करती है। एस पी ओ टू के अंदर भी आपको एक रीडिंग का ही फर्क देखने को मिलने वाला है। बाकी मैं आप लोगों को यही कहता हूँ यार, किसी भी स्मार्ट वॉच पर रिलाई मत रहा करो, चाहे वो किसी भी ब्रांड्स की हो, सीरियस कंडीशन में डॉक्टर से कंसल्ट किया करो, क्योंकि स्मार्ट वॉचेस इतनी ज़्यादा रिलायबल नहीं होती है।
अब चलते हैं फटाफट कॉलिंग टेस्ट कर लिया जाए और देखते हैं कैसी स्मार्ट वॉच की कॉलिंग क्वालिटी।
हाँ ब्रो क्या हाल है?
हाँ बस बढ़िया तू बता।
बस ठीक ठाक। अरे आ, मैं ना वॉच से कॉल कर रहा था। आवाज़ कैसी आ रही है मेरी?
सही आ रही है।
चल मैं करता हूँ बाद में बताया।
ओके।
चल ठीक है ओके।
कॉलिंग क्लिप्स आप लोगों ने देख लिया है, आपको आइडिया मिल गया होगा। मुझे कमेंट करके आप लोग बताना कि आप लोगों को कैसी लगी। बाकी मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे ठीक ठाक कॉलिंग क्वालिटी प्रोवाइड कर देती है कंपनी। अब आते हैं फाइनली कंक्लूजन पे और बात करते हैं क्या आप लोगों को Fire Boltt ECLIPSE smart watch लेनी चाहिए अंडर 2500 या फिर इस प्राइस में किसी और स्मार्ट वॉच के साथ जाना चाहिए। तो अगर आप लोग अंडर 2500 कोई बढ़िया डिस्प्ले क्वालिटी वाली स्मार्ट वॉच देख रहे हो जहां पर आपको कॉलिंग क्वालिटी एक्यूरेसी भी अच्छी चाहिए, डेफिनेटली आप लोग इसी स्मार्ट वॉच को चेकआउट कर सकते हो। अंडर 2500 काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले क्वालिटी, इसी के साथ साथ यहाँ पर लग्जरी लुक भी प्रोवाइड किया गया है। बाकी ऑफकोर्स यहाँ पर काफ़ी सारे यूजफुल फीचर्स भी मिल जाते हैं, तो देख लेना। अगर आप लोग इस स्मार्ट वॉच में इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया मैंने, जाकर चेकआउट कर सकते हो। बाकी मैंने सारी चीज़ें आप लोगों को टेस्ट करके दिखा दी वीडियो में, कैसे इसकी डिस्प्ले क्वालिटी, क्या क्या इसके अंदर फीचर्स, तो आप लोग खुद भी डिसाइड कर सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नहीं हो तो फटाफट सब्सक्राइब भी कर दो। मैं मिलूंगा आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।